नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। इस Video में हम बात करने वाले हैं state bank of india के शेयर के बारे में कि किस प्रकार से आपको इसको एक जनवरी को ट्रेड करना चाहिए। तो इस Video को एंड तक देखते रहिए, यह Video आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। और इस Video में हम बात करें किस प्रकार से आपको इसमें ट्रेड करना चाहिए, कहाँ पे आपको इसमें एंट्री लेना चाहिए और किस प्रकार से आप इसको शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड कर सकते हैं और किस प्रकार से आप इसको इंट्राडे में ट्रेड कर सकते हैं। तो ज़रूर Video को पूरा एंड तक देखिए। तो स्टार्ट करते हैं इस Video को। तो अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, हमने जो चार्ट खोला है ये एसबीआई के स्टॉक का चार्ट खोला है। इसमें कि हमारा जो स्टॉक था वो पहले डाउन ट्रेंड को फॉलो करते हुए नीचे की तरफ जा रहा था हमारा स्टॉक, और इसी डाउन ट्रेंड को फॉलो करते हुए नीचे की तरफ जाने के साथ साथ जब इसने इस लेवल का ब्रेकआउट लिया है इधर पे, तो इसने जो हमारा टारगेट था सबसे पहले टारगेट वो इसने कवर कर लिया है और जो रेजिस्टेंस लेवल था उसके ऊपर की तरफ ट्रेड करना स्टार्ट कर चुका है। तो जब एक रेजिस्टेंस के ऊपर मार्केट ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो जो रेजिस्टेंस लेवल रहता है वही लेवल अब सपोर्ट की तरह काम करना स्टार्ट कर कर देता है। तो अब हमारे लिए जो सपोर्ट लेवल है वो 630 का लेवल एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। अगर हमारा जो एसबीआई का स्टॉक है वापस से इसी लेवल के ऊपर की तरफ निकलना स्टार्ट करता है, जो इसने ऑल टाइम हाई लगाया है अभी लगभग 660 का इसने ऑल टाइम हाई लगाया है, अगर इसी लेवल को वापस से ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो आपको वापस से ऊपर की तरफ अच्छा मोमेंटम दिखने वाला है एसबीआई के शेयर में। और यह चार्ट डेली टाइम फ्रेम पे है, तो आप देख सकते हैं जो हमारा स्टॉक है बार बार इस लेवल पे नीचे की तरफ गया है, लेकिन इसने सपोर्ट देखी गई है। इसने सबसे पहले नीचे की तरफ आने के बाद छः सौ तेईस चौबीस रुपये के आसपास आने के बाद इसने वापस से ऊपर की तरफ एक सपोर्ट लेने के साथ साथ ऊपर की तरफ बाइंग हुई है, वापस से इसने एक हाई लगाया है। और जब इसको ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकलेगा, हमारा 660 का जो लेवल बनाया है इसने रेजिस्टेंस लेवल, इसको ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकलेगा, तब आपको वापस से एसबीआई के स्टॉक में अच्छा मोमेंटम ऊपर की डायरेक्शन में देखने को मिलेगा और नया हायर हाई लगाते हुए देखने को मिलेगा। तो कुछ इस प्रकार से आप एसबीआई के स्टॉक को ट्रेड कर सकते हैं। और अगर हम इंट्राडे में देखें इसको, तो इंट्राडे को देखते हैं हम ध्यान से, तो अभी आप इंट्राडे में देख पा रहे होंगे जो हमारा एसबीआई का स्टॉक है कुछ स्टैंड को फॉलो करते हुए ऊपर की तरफ जा रहा है। आप देख पा रहे होंगे इस ट्रेंड को फॉलो करते हुए कंटिन्यू पाँच सात दिन से इसी को फॉलो करते हुए ऊपर की तरफ जा रहा है। जब हमारा एसबीआई का जो स्टॉक है इस लेवल को ब्रेक करके नीचे की तरफ निकलता है अगर, तब हमें एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है नीचे की तरफ। तो कुछ इस प्रकार से आप एसबीआई के स्टॉक को ट्रेड कर सकते हैं इंट्राडे में। और अगर शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड करना चाहते हैं तो जब हमारा जो हायर हाई है उसको अभी अगर आप अभी एंट्री लेना चाहते हैं तो अभी भी एंट्री ले सकते हैं, लेकिन अपने रिस्क टू रिवॉर्ड के हिसाब से उसमें एंट्री लें। और जब हमारा 660 का लेवल को क्रॉस करके ऊपर की तरफ निकलता है एसबीआई स्टॉक, तब आपको अच्छा बाइंग ऊपर की तरफ अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी और अच्छा नए टारगेट देखने को मिलेंगे और हमारा एसबीआई का स्टॉक नए हायर हाई लगाते हुए ऊपर की तरफ निकलता हुआ दिखेगा। तो कुछ इस प्रकार से आप एसबीआई के स्टॉक को ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपको Video अच्छा लगा हो तो Video को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।